चत्तिर का चुनाओ खत्म होने के बाद अब दावों, कयासों और आशंकाओं का दौर चल रहा है। इसी कड़ी में भाजपा के वरिष्ट विधायक एवं पूरो मंत्री ब्रेज मोहन अगरवाल ने सरकारी कर्मचारियों और अधिकारियों पर मतगर्णा में गरवड़ी की निर्दली और अन्यय प्रत्याशों के मतों को कॉंग्रेस के प्रत्याशों के खाते में जोड़ा जा सकता है। दबाव में हैं और इसमें केल्कुलेशन मिस्टेक के माध्यम से गरवरी करने की संभावना होती है। तो इसके लिए हमने कहा है कि वो जड़ा सभी प्रत्यासियों के को मिलने वाले वोट को वो नोट करें। और जो ARO है वो सतरक्ता के साथ में उसकी टोटलिंग को देखे कि कहीं कोई निर्दलियों के वोट कोई अन्य पार्टियों के वोट कांग्रेस पार्टी के साथ में ना जोग दिये जाए। इस बात की हमने सतरक्ता बरतने का निर्देश दिए। इस प्रॉंग रूम के बाहर जो पहले पंडाल लगता था कारकरताओं का समय सभी पार्टियों की इस बार इजाजत नहीं दी गई है प्रसासन द्वारा। देखें वैसे भी इसकी आवसकता नहीं है क्योंकि सेंटरल फोर्सेज इसमें लगी है और सेंटरल फोर्सेज को तो वो देश के प्रती समर्पन की सपत लेते हैं। उनको किसी राजनेतिक दर्ज से कोई मतलब नहीं है। उनको तो कानून व्यवस्ता बनाए रखना सुरक्षा व्यवस्ता बनाए रखना इस बात का यह होता है तो मुझे लगता है इसकी कोई बहुत ज्यादा आव सकता नहीं है। इलाई में सम्मिधान दिवस पर कारकरम आयोजित हो रहते हैं। वहाँ पर प्रदूसित रामायन करके किताब लाया गया। जिसको लेकर बजरंदल ने आपत्ती जताई हैं। पुलीस में मामला दर्ज हुआ है। देखें कॉंग्रेस पार्टी सुरू से तुष्टी करण की राजनिती करती है। और जहां पर मुख्यमंत्री जी के पितास्री हमारे भगवान के विरुद्ध में अनर्गल बाते करते हूं। उस पार्टी का तो भगवान ही मालिक है। यह फुर्स्टाइम मूटर और महिलाओं को आप दावा कर रही है। तो क्या लग रहे हैं कि आप देखें कि कॉंग्रेस ने ऐसी कोई नई बात नहीं की है। जिससे कि यो फर्स्टाइम मोटर को या वो महिलाओं को या वो मजदूरों को आकरसित कर पाएं पहली बाद बीजेपी ने सहरी मध्यम वर्ग और लोवर मध्यम वर्ग के लिए आज तक किसी भी राजनितिक दल ने उनके लिए कोई योजना नहीं लाई थी कि जो बारा हजार रुपए साल का महिलाओं को देनी की जो योजना है उस योजना ने भारती जन्ता पार्टी के पत्थ में एक वातावरन खड़ा किया है साथ में जो पीएस्टी का घोटाला है दस लाख लोगों को रोजगार देने की और पच्छिन सो रुपए बेरोजगारी भत्ता देने की बात है उसको लेकर युवाओं में बड़ा अक्रोस है और वो अक्रोस वोट के रूप में परिवर्तित होगा और मोदी जी के प्रती पूरे देश में युवाओं में महिलाओं में सब में एक विश्वास की भावना जागरित होई है और मोदी जी की जो गैरंटी है उसके कारण मुझे लगता है कि किसान को भी जो हमने कहा है कि एक मुस्त उसको अत्रिक्त पैसा देंगी जो छोटा किसान है लगभग 70% किसान जो है वो मारिजनल किसान है और उसको जब 10,000 रुपार 4 किस्त में मिलता है तो उसके लिए कोई उपयोगी नहीं होता है बीजेपी ने ये वादा किया कि हम एक बार में देंगे तो उससे भी छोटे किसानों में एक विश्वास जगा है और उसने बीजेपी के पक्ष में वोट दिया है और इसने चारों तरफ का जो वातावरण है वो भारती जन्ता पार्टी के पक्ष में दिखाई देता है ये तो कांग्रेस के लोग भी मान रहे हैं और ये कहते हैं कि बस्तर और सर्गुजा सरकार बनाती है तो अगर उसमें 26 में से 16 से ज्यादा स्टे बीजेपी जीत रही है तो सरकार बनना लगवग सुरिच चित अंतरन चल रहा था ऐसा आरूप है वहाँ पर बवाल भी हुआ ये बजरंदर ने उसका विरूद किया अंड़ा थाना चेतर में मामदा दर जोग अंदे के कांग्रेस का जो काम है कि लोगों को धर्मांत्रीत कराना अपने पक्ष में वोट डलवाने के लिए जो बहुसेंखक समाज है उसका अपमान करना तो कांग्रेस की नीती रही है उ ये उसका अपमाने करना अपने पक्ष में तसिकाईगी